दुनिया के साथ अजुबों का नाम सुनते ही सबके दिमाग में दुनिया की सबसे खुबसूरत इमारोतों में से एक ताज महल का चित्र उभर आता है। इसे मुगल बाश्या शाज जहां ने अपनी बेगम मुम्ताज महल की याद में बनवाया था। शायद इसी कारण इसे आज पूरी दुनिया में प्रेमी जोणों के द्वारा प्यार की अद्भुत मिसाल के तौर पर देखा जाता है। इस वीडियो में हमने इस अद्भुत इमारत के बारे में तेहरा ऐसे आश्चर जनक तत्यों के बारे में बताया हैं जिन्हें बहुत ही कम लोग जानते हैं। नमबर एक मुम्ताज महल के मकबरे की छट पर एक छेद है। आज भी इसी छेद के कारण मुम्ताज महल का मकबरा नमी से ग्रसित रहता है। ताज महल का आधार एक ऐसी लकड़ी पर बना हुआ हैं जिसको मजबूत बना रहने के लिए नमी की जरूरत होती है। यदि ताज महल के बगल में यमुना नदी नहीं बह रही होती तो ये लकड़ी मजबूत नहीं होती। आपको बता दें कि ये लकड़ी नदी के पानी से नमी सोकती है। इसलिए अगर यमुना नदी नहीं होती तो अभी तक ताज महल किर गया होता। नमबर तीन, ताज महल के चारों और के मिनार एक दूसरे की और जुके हुए हैं ऐसा इसलिए है ताकि भुकम भी अबिजली के गरने की हालत में मिनार को मुख्य इमारत पर गरने से बचाया जा सके नमबर चार, कुतुब मिनार से भी लंबा है ताज महल वैसे तो कुतुब मिनार को भारत की सबसे लंबी मिनार के तौर पड़ जाना जाता है जिसकी उचाए 72.5 मीटर है लेकिन क्या आप जानते हैं कि ताज महल की उचाए 73 मीटर है अर्थात, ताज महल कुतुब मिनार से आदा मीटर अधिक उचा है नमबर पांच आप ये जानकर चौक जाएंगे कि ताज महल में लगे सभी फवारे एक साथ ही काम करते हैं दरसल हर फवारे के नीचे एक टंकी लगी है जो कि एक ही समय भरती है और दबाव बनने पर पानी उपर फैकती है ये सभी फवारे बिना किसी मशीन या मोटर के पानी फैकते हैं दूतिय विश्वी युद्ध भारत पाकिस्तान युद्ध और 9-11 के हमलों के बाद भारतिय पुरा तत्व सर्वेक्षन विभाग ने ताज महल के चारों और बांस का घेरा बना कर उसे हरे रंग की चादर से ढख दिया था जिससे की ये दुश्मन को दिखाई ना दे और इस पर हमला ना किया जा सके नमबर साथ एक खबर ये भी है कि इसे बनाने वाले मजदूरों के हाथ काड़ दिया गए थे ताकि वे ऐसी कोई और अमारत ना बना सके लेकिन शाजहां अपने एरादे में कामयाब ना हो सका क्योंकि ताजमहल के बाद भी कई अन्य भवे इमारतें इन्ही कारिगरों की मदद से बनवाई गई थी इन्ही में से एक कारिगर थे उस्ताद एहमत लाहोरी जिन्होंने दिल्ली के लाल किले को बनाने में काफी मदद की थी नमबर आट ताजमहल की कराकृती में 28 तरह के नाया पत्थरों को लगाया गया था जो कि किसी की भी आँखों को चौंधिया सकते थे ये पत्थर, चीन, तिबबद और शिरलंका से मंगवाए गये थे लेकिन अंग्रेजों ने इन कीमती पत्थरों को निकाल लिया था नमबर नौ 1632 से 1653 की अवधी में जब ताजमहल बना था तब इस पर 32 मिलियन रुपए खर्च हुए थे जिनकी वर्दमान कीमत 16.28 लाक अमेरिकी डॉलर है नमबर दस शाजहां का ये सपना था कि वो अपने लिए भी एक काला ताजमहल बनवाए लेकिन उसके बेटे औरंग जेब द्वारा कैद किये जाने के कारण वो अपना सपना पूरा ना कर सका नमबर ग्यारा ताजमहल के साथ पहली सेलफी जॉर्ज हैरिसन नामक व्यक्ति ने ली थी ये सेलफी उस समय ली गई थी जब सेलफी का दौर ही नहीं था नमबर बारा ताजमहल का रंग बदलता है दिन के अलग अलग समय के हिसाब से इसका रंग बदलता है सुबह के समय ये गुलाबी देखता है और शाम को दूदिया सफेद और चांदनी रात में सुनहरा दिखाई देता है नमबर 13 ताज महल को देखने के लिए एक दिन में 12,000 सैलानी आते हैं इतने सैलानी पूरी दुनिया में किसी भी इमारत को देखने के लिए नहीं आते दोस्तों अगर आप भविश्य में भी ऐसी ही इंट्रेस्टिंग और इंफोमेटिक वीडियो देखना चाहते हैं तो आज ही हमारे चैनल सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारा हर नया वीडियो आप तक पहुंच सके